लगता है मौजुदा सरकार के कारकाल में देश की जनता को 2020 में भी विरुजगारी से चुटकारा नहीं मिलने वाला है एक तरफ देश की अर्थवेवस्था में सुस्ती बरकरार है, साथी महेंगाई भी पावपसारे हुए है लेकिन इन सब के अलावा विरुजगारी सबसे बड़ी समस्या बनी हुई है वहीं इसके बाद अब SBI State Bank of India ने अपनी रिपोर्ट में विरुजगारी को लेकर जो दावे किये हैं उससे लोगों की परिसानी और भी बढ़ सकती है SBI ने इस रिपोर्ट में दावा किया है कि इस वर्ष कम नौकरिया मिल सकती है रिपोर्ट के अनुसार 16 लाख नौकरिया कम पैदा होने की बात कही जा रही है ये वैसी नौकरिया है जो पेरोल के आकड़े पर अधारित होती है Research Note के अनुसार 2019 से 2020 में नए पैरोल के अधार पर 2018 की तुल्ला में 20% नौकरिया कम हो सकती है आपको बता दे कि EPFO सितंबर 2017 के बात से संसोधित पैरोल डेटा जारी कर रहा है जिसमें नौकरी छोड़ चुके और फिर से नौकरी जोईन किये लोगों को शामिल किया गया है दाइकनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार EPFO के आकड़ों से पता चलता है कि वित वर्स 2020 के लिए वारसीक नए नामंकन 106.2 लाग करोड हो सकते हैं वहीं SBI के एक रिसर्च टीम बताती है कि नए पेरोल के अधार पर यह संख्या 73.9 लाग हो सकती है पिछले वर्स 89.7 लाग रोजगार के आउसर पैदा हुए थे वहीं EPFO द्वारा 2018 में जारी किये गए आकड़ों की माने तो 21% या 15.8 लाग नौकरियां कम हो सकती है आपको बता दे कि सरकार ने पहली बार EPFO, ESIC और NPS के रिकोर्ड का उप्योग करके अपरेल 2017 में मासिक पेरोल डेटा परकाशित करना सुरू किया था EPFO द्वारा जारी किये जाने वाले आकड़ों में कम वेतन वाली नौकरियां सामिल होती है जिन में वेतन की अधिक्तम सीमा 15,000 रुपे मासिक है वहीं SBI की रिपोर्ट के अनुसार असम, बिहार, राजस्थान, उत्तर परदेश और उडिसा जैसे राज्यों में नौकरी मजदूरी के लिए बाहर गए वेक्तियों की ओर से घर भेजे जैने वाले धन में कमी आई है इससे यह पता चलता है कि ठेके पर काम करने वाले लोगों की संख्यों में कमी आई है इन राज्यों से लोग मजदूरी के लिए पंजाब, गुजरात और महराष्ट जैसे राज्यों में जाते हैं मालूम हो कि केंदर की बीजीपी सरकार में पिछले 42 सालों में सबसे अधिक बेरुजगारी का इस्तर देखा गया वहीं अब 2020 में भी अच्छी खासी नौकरियों का नुकसान होने का अनुमाल लगाया जा रहा है नमस्कार, नेशनल दस्तक अपनी आर्थिक जरुतों के लिए हमेशा से यूटूब एड्स पर निरपर रहा है हमारी काफी वीडियोज को यूटूब की तरफ से डी मोनेटाइज कर दिया जाता है जिसके चलते हमें एड्स ने मिल पाती इसकी वज़ा से हमें आर्थिक समस्याओ का सामना करना पड़ रहा है हमें आपके साथ की सबसे ज़्यादा जरुरत अब है पैट्रियोन एक ऐसा फ्लेटफॉर्म है जिस पर हम और आप बिना रुकावट जुड सकते हैं इस प्लेटफॉर्म पर आप हमें सीधा फंड कर सकते हैं जिसका मतलब हुआ कि हम अजादी से पत्रिकारता कर पाएंगे आप से सीधे फंडिंग पाने का यह भी मतलब हुआ कि हम नैतिक रूप से आपके अधीन हो जाएंगे और आपकी अवाज को और बुलंद कर पाएंगे आप पैट्रियोन पर मातर दो डॉलर करीब 140 उर्पर परतिमा से हमारी सहायता कर सकते हैं पैट्रियोन क्रेटिट कार और डेबिट कार दोनों ही सपोर्ट करता है हाँ जरूर रही है कि पैट्रियोन के लिए आपके कार्ड पर इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन एलाउड होने चाहिए अगर आपके कार्ड पर इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन चालू नहीं है तो आप अपने बैंक से संपर करके इसको असानी से चालू करवा सकते हैं पैट्रियोन पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है निचनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह निचनल दस्तक के सपोर्टर फर्म को भड़ें ताकि हम सीधे आपसे जूर सके निस्नल दस्तव को बचाने के लिए बहुत जरूरली है कि हर ख़बर को share करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें